varsha'skitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ ब्रेड के दो नए तरीके के नाश्ते। तो वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने तीन उबले हुए आलू ले लिए हैं। आलू को हमें बारीक वाले ग्रेटर से इस तरह से कद्दूकस कर लेना है। तो मैंने सभी आलू को इस तरह से कद्दूकस करके बाउल में रख लिया है। अब एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे और तेल के गरम होते ही इसमें चौथाई चम्मच जीरा, चौथाई चम्मच राई डाल देंगे। इसी के साथ थोड़ी सी हींग डाल दी है। अब सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। एक हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटा और आधा इंच अदरक को कद्दूकस करके लिया है। तो दोनों को अच्छे से मिक्स करते हुए आधा मिनट तक भून लिया है और अब इसमें डालेंगे हल्दी। तो यहाँ चौथाई चम्मच हल्दी ली है। तो हल्दी को भी कुछ सेकंड तेल में अच्छे से भून लेंगे। और हल्दी भुन चुकी है, जो मैंने आलू कद्दूकस करके रखे थे सभी आलू डाल लेंगे और आलू को थोड़ा बीच में कर लेंगे। अब एक प्याज डालेंगे बारीक कटा, चौथाई चम्मच लाल मिर्च और चौथाई चम्मच धनिया पाउडर और चौथाई चम्मच नमक, तो आप स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। थोड़ा सा काला नमक और बारीक कटा हरा धनिया डाल लेंगे, दो से तीन चम्मच। अब सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए दो मिनट इनको अच्छे से पका लेंगे, जिससे हमारे आलू मसाले बढ़िया से भुनकर तैयार हो जाएँगे। तो देखिए इस तरह से आलू मसाला मैंने तैयार कर लिया है। लास्ट में आधा नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे खटास के लिए और आधा चम्मच Chaat masala डालेंगे, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। आप सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए इस तरह से रख लेंगे। तो इसको ठंडा होने देते हैं। इधर मैंने छः ब्रेड स्लाइसेस ले ली हैं। तो अब दो ब्रेड ले लेंगे और एक मैंने डिब्बे का ढक्कन ले लिया है। तो इसको हमें गोल कट करना है। तो आप गिलास, कटोरी किसी ढक्कन से इस तरह से काट सकते हैं। तो मेरे को इसका नाप सही लगा है तो मैंने इसको इस तरह से ब्रेड को काट लिया है। तो देखिए हमारी दो ब्रेड एक साथ इस तरह से कट के तैयार है। एक्स्ट्रा किनारों को हम साइड में रख देंगे। इसी तरह से सभी ब्रेड को काट कर तैयार कर लेंगे। जो किनारे हैं उनको भी हम रेसिपी में यूज़ करेंगे। तो सारे ब्रेड मैंने कट कर लिए। अब दो ब्रेड मैंने चकले पर रख लिए हैं। हरे धनिए की चटनी इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो चटनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग टोमेटो केचप, शेजवान चटनी कोई भी लगा सकते हैं। तो मैंने दोनों ब्रेड पर अच्छे से धनिए की चटनी लगा ली है। अब जो आलू का मिक्सचर बनाया था तो उसको थोड़ा ठंडा कर लिया है और इसको चार भागों में अलग कर लिया है। तो तीन हम टिक्की बना लेंगे इस तरह से गोल घुमाते हुए। तो टिक्की का शेप मैंने दे दिया है। इसी तरह से तीनों टिक्की को हम बना लेंगे। तो यहाँ टिक्की बनके तैयार है। ब्रेड के ऊपर अच्छे से रख देंगे और दोनों पे सेट कर देते हैं। अब जो ब्रेड के किनारे हैं इसके ऊपर हम थोड़ा-थोड़ा उंगली या ब्रश की मदद से इस तरह से पानी से इसको भिगो लेंगे और दूसरी ब्रेड है उसको भी इसी तरह से किनारों किनारे थोड़ा थोड़ा पानी लगाकर इस तरह से भिगो ली है। अब इस ब्रेड को हम दूसरी ब्रेड के ऊपर रख देंगे, हल्का सा हाथ से इस तरह से प्रेस करके दबा लेंगे और हाथ में लेके देखिए इस तरह से किनारों को हम बंद कर लेंगे, जिससे फ्राई करते समय ये खुलेंगे नहीं। तो इस तरह से हमारा नाश्ता बन के तैयार है, प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह से बाकी के तीनों नाश्ते मैं बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब जो मेरे ब्रेड के किनारे बचे थे उनको हमें क्या करना है, पानी में हल्का सा भिगो लेना है और उसको फिर अच्छे से निचोड़ देंगे। और निचोड़ने के बाद इसे हम आलू मिक्सचर में डाल लेते हैं। जो सारे ब्रेड के जो किनारे हैं सबको मैंने इसमें इस तरह से पानी में भिगोकर आलू के मिक्सचर में डाल दिया है और बढ़िया सा मिक्सचर बन गया है। अब इसके हम छोटे-छोटे नींबू से थोड़े बड़े साइज़ के इस तरह से बॉल्स बना लेंगे और इसका भी अलग से एक नाश्ता बनके तैयार हो जाएगा। तो छः बॉल्स मैंने बनाकर रेडी कर ली है। और इधर एक मिक्सिंग बाउल में आधा कप हमने बेसन लिया है, तीन चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर लिया है। आप अरारोट चावल का आटा कुछ भी ले सकते हो। इसमें थोड़ी सी नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल लिया, थोड़ा सा हरा धनिया डालकर सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक पतला घोल बना लेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो देखिए इस तरह से घोल बन के तैयार है। अब एक ब्रेड का नाश्ता उठाएंगे, इस बाउल में डाल लेंगे और चम्मच से बैटर से अच्छे से कवर कर देंगे और कवर करके इसको हम गरम तेल में सिकने के लिए डाल देते हैं। इसी तरह से दूसरा नाश्ता भी मैंने डाल दिया है। तो यहाँ तीनों नाश्ते डाल दिए हैं। दो से तीन मिनट इसको सिकने देंगे और दो से तीन मिनट बाद सिकने के बाद इसको हम पलट लेंगे और अलट पलट कर अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी होने तक इन नाश्तों को सेक लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा नाश्ता बन के तैयार होगा। तो यहाँ देखिए तीनों हमारे बढ़िया से सिक चुके हैं। इनको हम एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करें। तो बाकी के जो बॉल्स बनाए थे वो भी फ्राई कर लिए हैं। Thank you.